हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है। तो cbse की तरफ से बच्चों दो बड़ी अपडेट्स आ रही हैं, बिल्कुल ऑफिशियल है। कल ही cbse ने इसके लिए एक सर्कुलर निकाली हुई है। पहली जो अपडेट है वो हमारे इंटरनल असेसमेंट एग्जामिनेशंस या फिर प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन से रिलेटेड है, जो कि आप लोग का 1 जनवरी 2023 से शुरू हो जाएगा, जिसके लिए cbse ने काफ़ी पहले इसको लेके नोटिस भी निकाल दिया था। और दूसरी जो सबसे बड़ी अपडेट है वो हमारे cbse board examination 2023 को लेके है कि वो आप लोग का 15 फरवरी 2023 से शुरू होगा। ये बिल्कुल कंफर्म cbse ने ये वाला सर्कुलर निकाल के बता दिया है। तो जो भी बच्चे अब ऐसा सोच रहे थे कि एग्जामिनेशन से डिले होगा, तो आप यहाँ पे बिल्कुल कंफर्म्ड न्यूज़ आप देख सकते हो, जो कि cbse ने खुद ये सर्कुलर निकाल के कल बता दिया है कि आपकी जो प्रैक्टिकल या फिर इंटरनल असेसमेंट के एग्जामिनेशंस है वो 1 जनवरी 2023 से होगा। और हाँ, यहाँ पे आगे हम एक चीज़ और देखेंगे जिसमें आप समझोगे कि कौन से सब्जेक्ट में आपके एक्सटर्नल टीचर रहेंगे और कौन से सब्जेक्ट में आपके एक्सटर्नल टीचर नहीं रहेंगे, आपके स्कूल वाले ही टीचर होंगे। ओके, और दूसरी जो थी कि आपकी जो बोर्ड परीक्षा है class 10th और 12th की, वो 15 फरवरी 2023 से शुरू होगा। ये फिक्स हो चुका है। Datesheet भी अब बहुत ही जल्दी निकलने वाली है, एक सप्ताह के बाद आप लोग की Datesheet भी अब निकाल दी जाएंगी। तो नेक्स्ट वीक तक आपकी Datesheet निकाल दी जाएंगी। जैसे ही निकलेगी आप लोग को तुरंत मैं इन्फॉर्म कर दूंगा, तो हमारे चैनल को आप जरूर Subscribe करके रख लेना, तुरंत आप लोग को इन्फॉर्म बताऊंगा जैसे ही हमारी Datesheet आती है। तो अब यहाँ पे पहले अगर आप class 10th का बात करो तो देखो यहाँ class 10th के लिए यहाँ पे सब्जेक्ट्स दिए गए हैं और यहाँ पे दिया गया है कि आपका जो थ्योरी पेपर होगा वो 80 मार्क्स का होगा और जो आपका इंटरनल असेसमेंट होगा वो 20 मार्क्स का होगा। ठीक है, इसमें सब्जेक्ट दे दिया गया है कि थ्योरी पेपर आपके कितने मार्क्स के होंगे और यहाँ पे इंटरनल असेसमेंट दिया हुआ है। ठीक है, एक चीज़ तो यहाँ पे ये दिया हुआ है और एक चीज़ क्या यहाँ पे दिया हुआ है कि आपके जो एक्सटर्नल टीचर है, ठीक है, जो एक्सटर्नल एग्जामिनर है वो कौन से सब्जेक्ट में आपका अपॉइंट किया जाएगा। तो देखो class 10th के लिए यहाँ पे दे दिया गया है कि कोई भी आपका एक्सटर्नल टीचर जो है इंटरनल असेसमेंट के लिए नहीं रहेगा। यहाँ पे आप देख सकते हो सब में नो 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 लिखा हुआ है। तो यहाँ तक आप देख सकते हो इसमें कहीं पर भी आपको यस नहीं दिखाई दे रहा है। class 10th का कोई भी एक्सटर्नल टीचर नहीं रहेगा, जो भी होगा आपके स्कूल वाले ही आप लोग का इंटरनल असेसमेंट में मार्क्स देंगे। अब उनको जितना देना रहा वे अकॉर्डिंग अपने स्टूडेंट्स के एक्टिविटी के अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स को मार्क्स देते हैं। मैक्सिमम स्टूडेंट्स का 20 में 20 रहता है, कुछ ही स्टूडेंट्स का ऐसा होता है जो कि वही 18 या फिर 19 मार्क्स मिलता है। 18 से कम मार्क्स ना के बराबर दिया जाता है। ठीक है, मतलब लगभग ही मतलब मुश्किल से किसी एक स्टूडेंट्स को दे दिया जाए 17, अलग बात है, बाकी मैक्सिमम स्टूडेंट्स को 18, 19 और जो 20 मार्क्स है इसी में से मिल जाता है। ओके, class 12th का अगर हम बात करें तो यहाँ पे देख लो, तो इसमें आपका इंग्लिश, हिंदी या फिर उर्दू जैसे सब्जेक्ट्स में आपके एक्सटर्नल एग्जामिनर नहीं होंगे। लेकिन यहाँ पे देखो हिस्ट्री के लिए आपका यहाँ पे दे दिया गया है कि एक्सटर्नल एग्जामिनर आएगा। तो यहाँ पे आप इसका सब्जेक्ट और इसमें आप देख सकते हो सब्जेक्ट लिस्ट और किसमें आपका इंटरनल एक्सटर्नल एग्जामिनर रहेंगे, बाहर से कोई टीचर आएंगे, इसमें आप यहाँ पे इस चीज़ को देख सकते हो। मैथमेटिक्स के लिए यहाँ पे दी गई है कि आपके कोई भी एक्सटर्नल टीचर नहीं रहेगा। बाकी यहाँ पे आप बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स देखोगे जहाँ पे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि ट्वेल्थ वालों के लिए एक्सटर्नल एग्जामिनर आने वाले हैं। ठीक है, तो एक बड़ी अपडेट यहाँ पे cbse की तरफ से निकाली गई थी। आपको मैं इसका डिस्क्रिप्शन पे पीडीएफ भी लिंक दे दे रहा हूँ, आप वहाँ पे खुद चेक कर लेना कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स में आपके जो class 12 के बच्चे हैं, खास करके टेंथ वालों का तो कोई भी सब्जेक्ट में एक्सटर्नल नहीं आने वाला है, बट class 12 वाले बच्चे इस नोटिस को डाउनलोड करके आप लोग एक बार चेक कर लेना कि कौन से सब्जेक्ट में आपके एक्सटर्नल टीचर आएंगे और किस में नहीं आएंगे, ताकि जिस सब्जेक्ट में आपका एक्सटर्नल टीचर आएगा तो उसमें आपकी तैयारी अच्छे से कर सकते हो। सो, आज के लिए इतना ही, और भी इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को Subscribe करके रखिए। Thank you, bye bye.